नंबर को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो हम ऑयलर फॉर्म के थ्रू इसको इजीली मल्टीप्लाई कर सकते हैं। फिर क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो फिर ये दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद एक नया कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा, मल्टीप्लाई करना, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करना, फिर इसे, यानी कि बहुत बार मल्टीप्लाई करना पड़ जाएगा। तो इसी चीज़ के झंझट से बचने के लिए आपके लिए क्या लाया गया है, एक नया फॉर्म लाया गया है कॉम्प्लेक्स नंबर, जिसका नाम है ऑयलर फॉर्म। ऐसा नहीं है कि ये मल्टीप्लाई में, डिवाइड में भी रहेगा, तब पर भी हम क्या कर सकते हैं, ऑयलर फॉर्म के थ्रू आप इस टाइप के क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, इजीली 30 से 40 सेकंड में कर सकते हैं। क्या लिख देते हैं, ई का पावर आई अल्फा। ये कौन दिए थे, तो ऑयलर दिए थे। ये बोले थे कि इस जो टर्म है इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्सपोनेंशियल के फॉर्म में लिख सकते हैं, ई का पावर आई अल्फा के रूप में करना है। अच्छा, इसको आप ऐसे मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपके लिए थोड़ा सा क्या हो सकता है, आपको टाइम ज़्यादा लग सकता है। ई का पावर आई और जो आर्गूमेंट है यहाँ पर थीटा वन है, थीटा वन रहेगा, यहाँ थीटा टू है, सब क्या होते चले जाएंगे, जुड़ते जाएंगे ना। थीटा थ्री, जितने भी कॉम्प्लेक्स नंबर है सारे आर्गूमेंट क्या होते चलेंगे, जुड़ते जाएंगे। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं ऑयलर फॉर्म। आज कॉम्प्लेक्स नंबर का एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाला है जिसका नाम है ऑयलर फॉर्म। अगर ऑयलर फॉर्म की बात करें, ऑयलर फॉर्म क्या होता है उससे पहले देख लेते हैं इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो इंपॉर्टेंस देखने के लिए एक हम सबसे पहले क्वेश्चन ले लेते हैं, जेड इक्वल टू एक मान लेते हैं क्या है, थ्री प्लस रूट थ्री आई, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है और इसका पावर मान लेते हैं टेन कर दिया गया और इसको आपको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करके आपको ए प्लस आई बी के फॉर्म में करना है। तो देखिए इसको ए प्लस आई बी के फॉर्म में करना है तो सबसे पहले पावर टेन है तो इसको ब्रेक करेंगे, उसके बाद ही ए प्लस आई बी के फॉर्म में कर सकते हैं, क्योंकि ए प्लस आई बी के फॉर्म में करने के बाद ही हम क्या कर सकते हैं, कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर का कंजुगेट बता सकते हैं, आर्गूमेंट बता सकते हैं, या फिर और भी बहुत सारे चीज़ मॉडुलस वगैरह बता सकते हैं। तो इसको आपको सिंप्लीफाई करना ए प्लस आई बी के फॉर्म में, तो क्या कर सकते हैं, आपका पावर टेन है तो पावर टेन के लिए तो कोई फार्मूला आप पढ़े नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर पावर टू रहता, पावर थ्री रहता, पावर फोर रहता, इतना तक जा सकते थे हम, क्योंकि इसके लिए डायरेक्ट आप आइडेंटिटी पढ़े हैं। लेकिन अगर पावर टेन का अगर नहीं पढ़े हैं तो कुछ लोगों को पता होगा बाइनोमियल थ्योरम के बारे में। बाइनोमियल थ्योरम क्या होता है, तो बाइनोमियल चैप्टर पढ़ेंगे उस समय आपको डिस्कस किया जाएगा कि इसको कैसे ब्रेक किया जाता है। लेकिन मान लेते हैं कुछ बच्चे को पता है कि बाइनोमियल थ्योरम को कैसे ब्रेक किया जाता है, बाइनोमियल के थ्रू इसको कैसे ब्रेक किया जाता है, तो क्या करेंगे, ब्रेक कर लेंगे, यानी कि टोटल ब्रेक कर लेंगे, उसके बाद सिंप्लीफाई करके जो आपका एक्स वाई जेड आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन बाइनोमियल थ्योरम के, बाइनोमियल थ्योरम के थ्रू इसको बनाते हैं तो दिक्कत यहाँ पर ये आएगी कि यह पावर आपका टेन है, पावर टेन है तो आपका जो, जो टोटल टर्म होगा इलेवन हो जाएगा। बाइनोमियल जिनको पता है उनको पता होगा कि टेन यहाँ पर है तो टोटल टर्म इलेवन हो जाएगा, और टोटल टर्म इलेवन हो गया, फिर उसको इलेवन टर्म को सिंप्लीफाई करना, और इलेवन टर्म को सिंप्लीफाई कीजिएगा, फिर उसके बाद जो छोटा सा आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि अगर बाइनोमियल के थ्रू भी इसको करते हैं बाइनोमियल के थ्रू भी इसको करते हैं सॉल्व, तो ये आसानी से तो सॉल्व होने वाला नहीं है, कम से कम पाँच से दस मिनट ले ही लेगा। अगर पाँच से दस मिनट नहीं लेगा, कितना ही, कितना भी आपका कैलकुलेशन फास्ट है तो कम से कम तीन तो ले ही लेगा। और पाँच से दस मिनट इसको लगाना तो लीजिए पंद्रह कर देते हैं, क्या दिक्कत है, बीस कर देते हैं, अब तो लग जाएगा दस मिनट, आराम से इजीली लग जाएगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप ऑयलर फॉर्म के थ्रू क्या कर सकते हैं, इसको आप सिंपली इजी तरीके से क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, वो भी तीस से चालीस सेकंड, तीस से चालीस मैक्सिमम आप इस क्वेश्चन में ले सकते हैं, इससे ज़्यादा का कि ये क्वेश्चन नहीं है। लेकिन कब, जब आप ऑयलर फॉर्म को पढ़ लेते हैं। इसीलिए ये ऑयलर फॉर्म जो है कंपिटेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट वाला है। काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाला है क्योंकि ये जो आपका जो क्वेश्चन है, सॉरी जो ऑयलर फॉर्म है, ये आपको टाइम को बचाता है, टाइम को क्या करता है, रिड्यूस करता है। और कंपिटेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से एक टाइम एक बहुत बड़ा फैक्टर रहता है आपके सिलेक्शन का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ऑयलर फॉर्म। ऑयलर फॉर्म को ऐसा नहीं समझना है कि केवल पावर रहेगा, ज़्यादा हायर पावर आ जाएगा तभी इसका यूटिलाइज होगा। बिना हायर पावर के भी कुछ क्वेश्चन में यूटिलाइज होगा, जो कि आपको सिंप्लीफिकेशन काफ़ी इजी होने वाला है इसके थ्रू। मान लेते क्या है, एक और एग्जांपल लेते हैं, जेड इक्वल टू आपका दिया हुआ है root three plus three i और इंटू में क्या वन प्लस आई इंटू में क्या one by two plus root three by two i, ऐसे बहुत सारे और भी आपके दिए रहेंगे। तो अगर इस कॉम्प्लेक्स नंबर को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, तो हम ऑयलर फॉर्म के थ्रू इसको इजीली मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अगर ऑयलर फॉर्म आप नहीं जानते तो अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या कीजिएगा, अगर मान लेते हैं दो और कॉम्प्लेक्स नंबर ले लेते हैं, क्या लेते हैं, वन माइनस आई और three minus i, root three minus i लेते हैं। ये आपका पांच क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर है। अलग अलग देखें तो ये पांच कॉम्प्लेक्स नंबर है, और इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो एक कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा जिसका नाम दे दिए ए जेड। अगर इसको आपको सिंप्लीफाई करना है तो आप क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो इसको इसमें मल्टीप्लाई कीजिएगा। इसको इसमें मल्टीप्लाई करने के बाद एक कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा ए प्लस आई बी के फॉर्म में। फिर क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर ये दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद एक नया कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा। फिर क्या करेंगे, इसको इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद फिर से एक नया कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा। फिर से क्या करेंगे, इसको इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद जो फाइनली लास्ट में जो आपका आंसर होगा वही आपका आंसर होगा। लेकिन आपको लग रहा है कि ये इतना ईजी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको कितने टाइम्स इससे इसे मल्टीप्लाई करना, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करना, फिर इसे, यानी कि बहुत बार मल्टीप्लाई करना पड़ जाएगा। तो इसी चीज़ के झंझट से बचने के लिए आपके लिए क्या लाया गया है, एक नया फॉर्म लाया गया है कॉम्प्लेक्स नंबर, जिसका नाम है ऑयलर फॉर्म। ऐसा नहीं है कि ये मल्टीप्लाई में, डिवाइड में भी रहेगा, तब पर भी हम क्या कर सकते हैं, ऑयलर फॉर्म के थ्रू आप इस टाइप के क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, इजीली तीस से चालीस सेकंड में कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं ऑयलर फॉर्म।
तो चलिए देखिएगा, सबसे पहले ऑयलर फॉर्म को देखने से पहले आप देख लीजिए कि और कौन से फॉर्म आप पढ़ चुके हैं। सबसे पहले तो टॉपिक का नाम है ऑयलर फॉर्म, ऑयलर्स फॉर्म। इसको और ऑयलर फॉर्म को बहुत लोग ऑयलर फॉर्म या फिर कोई भी और फॉर्म इसी को पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं, आप जैसे भी पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। तो ये ऑयलर एक सॉरी मैथमेटिशियन का नाम है जो ये हमको दिए थे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ऑयलर फॉर्म से पहले हम कौन से फॉर्म पढ़ लिए हैं। देखिए जेड कॉम्प्लेक्स नंबर होता है जो इस टाइप पर दिखता था, ए प्लस आई बी के टाइप पर दिखता था। ये आपका जो स्टैंडर्ड फॉर्म था, ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्म था, इसको कार्टेशियन फॉर्म भी बोला जाता है, कार्टेशियन फॉर्म स्टैंडर्ड फॉर्म था, इसी को कार्टेशियन फॉर्म बोला। उसके बाद जेड ही को हम क्या किए, एक नए फॉर्म में पढ़े जिसका नाम था पोलर फॉर्म। उसमें कैसे दिखता था जेड, तो आपका R into cos alpha plus I sine alpha, इस टाइप पर आपके क्या दिखते थे, कॉम्प्लेक्स नंबर दिखते थे। और यहाँ पर आर क्या था, आर जो था आपका मॉडुलस ऑफ जेड था, और वो कैसे निकलता है, तो real part of complex number plus imaginary part of complex number, ये आर था। और यहाँ अल्फा की बात करें तो अल्फा क्या था, प्रिंसिपल आर्गुमेंट था ना, प्रिंसिपल आर्गुमेंट, प्रिंसिपल आर्गुमेंट था। लेकिन इसके बाद ही एक नया फॉर्म को लाया गया था और जिसका नाम है ऑयलर फॉर्म। तो देखिए वो क्या होता है, जे जेड को इसी पोलर फॉर्म को जब आगे एक्सपेंड करते हैं, आगे बढ़ाते हैं, तो इसी फॉर्म को क्या बोलते हैं, सॉरी इसी फॉर्म को किस में कन्वर्ट कर देते हैं, ऑयलर फॉर्म में करते हैं। तो ऑयलर फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए देखिएगा इस आर को तो आर ही छोड़ देते हैं, और इस जो टर्म है यहाँ से लेकर यहाँ तक जो कॉस अल्फा है प्लस आई साइन अल्फा है, इसको क्या लिख देते हैं, ई का पावर आई अल्फा। ये कौन दिए थे, तो ऑयलर दिए थे। ये बोले थे कि इस जो टर्म है इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्सपोनेंशियल के फॉर्म में लिख सकते हैं, ई का पावर आई अल्फा के रूप में लिख सकते हैं। इसका डेरिवेशन पर नहीं जाएंगे क्योंकि डेरिवेशन में और लफड़ा है और आपके लिए जानना जरूरी भी नहीं है, क्योंकि सारे क्वेश्चन बिना डेरिवेशन से पूछे जाए बन जाएंगे और डेरिवेशन आपसे कुछ कोई पूछेगा भी नहीं। तो चलिए इसको आप याद रखिए कि ये जो ये कौन सा फॉर्म होगा, ऑयलर फॉर्म, ऑयलर्स फॉर्म। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपके ये जो फॉर्म में था आर था मॉडुलस, और यहाँ पर अल्फा जो था प्रिंसिपल आर्गुमेंट था। यहाँ पर भी आर क्या होंगे, आर आपका मॉडुलस होंगे, जेड बा सॉरी मोड जेड होंगे, और आपके जो अल्फा होंगे प्रिंसिपल आर्गुमेंट होंगे।
प्रिंसिपल आर्गुमेंट। बहुत सारे आप अगर अदर सोर्स से पढ़ें इस फॉर्म को तो बहुत सारे पोलर फॉर्म को यहाँ पर थीटा बोल दिया जाता है ना, यहाँ पर प्रिंसिपल आर्गुमेंट को थीटा से डिनोट कर दिया जाता है, यहाँ भी थीटा से डिनोट कर दिया जाता है। अरे तो यहाँ, यहाँ जब आर्गुमेंट को थीटा से किए हैं प्रिंसिपल आर्गुमेंट को, तो यहाँ भी यहाँ आप क्या कर सकते हैं, थीटा से कर सकते हैं। तो आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, थीटा को ही लेकर चले। वो अलग बात है, हमने अल्फा को प्रिंसिपल आर्गुमेंट बोला था और थीटा को क्या जनरल आर्गुमेंट बोला था, लेकिन आप थीटा को ही समझिए, यहाँ थीटा या लिखे या फिर अल्फा लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस मतलब समझ में आना चाहिए कि उसका मतलब जो रियल मतलब है वो क्या है। तो यहाँ पर आपका क्या है, थीटा जो है प्रिंसिपल आर्गुमेंट है, यहाँ पर भी जो थीटा है प्रिंसिपल आर्गुमेंट है। वो अलग बात है, हम पीछे क्या बताएँ, थीटा को आप जनरल आर्गुमेंट बताते हैं, लेकिन यहाँ पर हम थीटा को क्या मान के चलेंगे, प्रिंसिपल आर्गुमेंट मान के चलेंगे। जब भी हमको प्रिंसिपल आर्गुमेंट को बात करेंगे तो यहाँ पर थीटा बोलेंगे। तो चलिए ये फॉर्म को देखिए, उसके बाद आगे देखते हैं ना। चलिए ऑयलर फॉर्म देखिएगा, ऑयलर फॉर्म को एक बार लिख दे रहे हैं आपके लिए, थोड़ा सा आसानी हो जाएगा। जेड इक्वल टू क्या होता है, पोलर फॉर्म तो क्या होता है, R into cos theta plus I sine theta, यहाँ पर थीटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट है, और इसी फॉर्म को जेड के रूप में लिखना चाहें, सॉरी ऑयलर फॉर्म के रूप में लिखना चाहते हैं, आर तो आर ही रहेगा, और इसके बदले हम क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं ना, और थीटा यहाँ पर क्या है, प्रिंसिपल आर्गुमेंट है। तो चलिए कुछ क्वेश्चन करते हैं, एग्जाम्पल आपको जेड इक्वल टू आपका दे दिया गया है टू आई दे दिया गया है, इसको किस फॉर्म में चेंज करना है, ऑयलर फॉर्म के रूप में चेंज करना है। तो ऑयलर फॉर्म में आपके क्या जरूरत पड़ता है, आर का जरूरत पड़ता है, यानी कि मॉडुलस ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर का जरूरत पड़ता है, और ई यहाँ पर क्या है, ई एक इरेशनल नंबर होता है जो कि कांस्टेंट है ना, और आई थीटा है यानी कि आई इमेजिनरी पार्ट है, और थीटा क्या है, आर्गुमेंट है। तो हमको आर का जरूरत पड़ेगा और थीटा का जरूरत पड़ेगा। तो सबसे पहले तो इसका आर, अगर इसको आर की बात करें यानी कि आर क्या है, तो आर क्या है, टू आई है, तो टू आई को क्या लिख सकते हैं, जीरो प्लस टू आई लिख सकते हैं, और इसका जो मॉडुलस होता है अंडर रूट ए स्क्वायर यानी जीरो का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर यानी कि फोर, और इसको फिर से क्या आ जाएगा, टू ही आ जाएगा। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपका जो मॉडुलस आ जाएगा टू आ जाएगा। अब जरूरत पड़ेगा थीटा, यहाँ पर थीटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट है, हम बार बार इस पर जोर दे रहे हैं क्योंकि पीछे जो क्वेश्चन बनाए जनरल आर्गुमेंट को हम थीटा डिनोट किए थे, लेकिन यहाँ पर क्या करेंगे, थीटा को प्रिंसिपल आर्गुमेंट डिनोट करेंगे। और यहाँ पर जो प्रिंसिपल आर्गुमेंट होगा, चाहे तो आप इसको निकाल सकते हैं प्रिंसिपल आर्गुमेंट कैसे निकलता है, या फिर आप इस टाइप पर जो कॉम्प्लेक्स नंबर है प्योरली रियल कॉम्प्लेक्स नंबर या फिर प्योरली इमेजिनरी कॉम्प्लेक्स नंबर, उसका आपको डायरेक्ट याद रख सकते हैं कि उसका आर्गुमेंट प्रिंसिपल आर्गुमेंट क्या होता है। ये आपका प्योरली इमेजिनरी नंबर है, तो प्योरली इमेजिनरी अगर मान लें तो यहाँ पर लाइक करा, तो इसके लिए जो आर्गुमेंट होता है प्रिंसिपल आर्गुमेंट, प्रिंसिपल आर्गुमेंट क्या होता है, पाई बाई टू होता है। अगर यही कॉम्प्लेक्स नंबर आपके कहाँ पर लाई करेंगे, निगेटिव एक्सिस पर लाई करेंगे, यानी कि निगेटिव इमेजिनरी एक्सिस पर लाई करेंगे, तो उसके लिए प्रिंसिपल आर्गुमेंट क्या होगा, माइनस पाई बाई टू है। मान लेते हैं रियल एक्सिस पर इधर लाई करेगा तो इसके लिए प्रिंसिपल आर्गुमेंट क्या होगा, तो इसके लिए प्रिंसिपल आर्गुमेंट जीरो होगा। और अगर मान लेते हैं यहाँ पर लाई करेगा कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर यानी कि निगेटिव रियल एक्सिस पर, तो इसका जो प्रिंसिपल आर्गुमेंट होगा क्या होगा, पाई होगा। तो ये चीज़ को आपको याद रखना, डायरेक्ट पीछे हम बता चुके हैं कि ये इसका प्रिंसिपल आर्गुमेंट क्या होता है। चाहे तो आप जैसे प्रिंसिपल आर्गुमेंट निकालते हैं वैसी तरह से निकाल सकते हैं। तो चलिए देखिएगा ये प्रिंसिपल आर्गुमेंट क्या हो जाएगा, अगर ये आपका प्योरली इमेजनरी नंबर है और रियल एक्सिस पर लाई करा है, सॉरी इमेजनरी एक्सिस पर लाई करा है, और पॉजिटिव इमेजनरी एक्सिस पर, तो ये पॉजिटिव इमेजनरी एक्सिस पर आपका जो प्रिंसिपल आर्गुमेंट होता है पाई बाई टू होता है, तो इसको पाई बाई टू डायरेक्ट यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, इसका आर्गुमेंट निकाल सकते हैं। अब जेड को क्या होता है, जेड इक्वल टू ई का पावर आई थीटा होता है, ई तो आपका कॉन्स्टेंट ही रहेगा, ई आपका आई की जगह पर आई और थीटा की जगह पर क्या लिखेंगे, सॉरी आर भी मल्टीप्लाई में होता है, तो आर की जगह पर क्या आएगा, आर की जगह पर तो टू आ ही गया, टू और ई का पावर आई और थीटा की जगह पर क्या पाई बाई टू। तो ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया किसमें चेंज हो गया, ऑयलर फॉर्म में चेंज हो गया। ऑयलर फॉर्म का इंपॉर्टेंस पता चलेगा, इसको पहले आपको सीखना होगा कि इसको चेंज कैसे किया जाता है। चलिए अदर एग्जाम्पल लेते हैं। चलिए एक जेड कॉम्प्लेक्स नंबर है जो कि रूट थ्री प्लस आई है, और इसको आपको क्या करना है, ऑयलर फॉर्म में चेंज करना है। तो ऑयलर फॉर्म में तो जेड इक्वल टू क्या होता है, ऑयलर फॉर्म ई का पावर आई थीटा होता है, सॉरी आर इंटू ई का पावर आई थीटा होता है ना। तो सबसे पहले आर जरूरत पड़ेगा तो आर यहाँ से निकाल लेते हैं, आर क्या होगा, under root A square plus A square, यानी कि थ्री प्लस यहाँ पर वन कोफिशिएंट वन का स्क्वायर ये आपका टू आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर मॉडुलस आपका टू आ गया। अब आपको चाहिए क्या, आर्गुमेंट चाहिए, प्रिंसिपल आर्गुमेंट चाहिए। तो प्रिंसिपल आर्गुमेंट कैसे निकलता है, तो प्रिंसिपल आर्गुमेंट अगर थोड़ा सा जिक्र कर देता है तो प्रिंसिपल आर्गुमेंट के सबसे पहले प्रिंसिपल आर्गुमेंट को निकालने के लिए जनरल आर्गुमेंट निकालना पड़ता है। जनरल आर्गुमेंट क्या होता है, अगर टेन क्या निकाले, टेन अल्फा निकालते थे ना, जनरल आर्गुमेंट के लिए क्या करते थे, टेन अल्फा निकालते थे, तो टेन अल्फा क्या आ जाएगा आपके mod y by sorry mod y या फिर बी बोल सकते हैं, मोड बी बाई ए होता है ना, मोड बी बाई ए होता है। तो यहाँ से मोड बी यानी कि वन आ जाएगा और ए क्या है रूट थ्री यानी कि ये आपका टेन अल्फा ए आ जाता है। तो यहाँ से अल्फा वैल्यू निकाल सकते हैं, tan alpha one by root three कहाँ पर होता है, तो चाहे तो आप अल्फा को ऐसे भी बोल सकते हैं, अल्फा इक्वल टू क्या हो जाएगा tan inverse inverse one by root three, और इसका value tan inverse one by root three का, तो आपको ऐसे चेक करना है कि one by root three tan में कहाँ पर होता है, तो आपके थर्टी डिग्री पर होता है ना, यानी कि अल्फा का वैल्यू क्या आ जाएगा, थर्टी डिग्री यानी कि पाई बाई सिक्स आ जाएगा। जब अल्फा का वैल्यू पाई बाई सिक्स आ गया, यहाँ पर अल्फा क्या है, जनरल आर्गुमेंट है ना, तो प्रिंसिपल आर्गुमेंट क्या होगा, तो प्रिंसिपल आर्गुमेंट सबसे पहले चेक करने के लिए इसको देखना पड़ेगा कौन सा क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। ये सब पीछे हम लोग बता दिए हैं, फिर भी एक बार रिपीट कर दे रहे हैं ना। तो इसको आपको चेक करना पड़ेगा, अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है जेड, तो जो प्रिंसिपल आर्गुमेंट होता है वही किसके आर्गुमेंट के बराबर होता है, जनरल आर्गुमेंट के बराबर होता है। मान लेते हैं जो आपकी कॉम्प्लेक्स नंबर है फर्स्ट क्वाड्रेंट में नहीं लाई करके सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई करे, तो प्रिंसिपल आर्गुमेंट जो होता है क्या होता है, पाई माइनस जो जनरल आर्गुमेंट होता है ना, वो मान लेते क्या है, ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो प्रिंसिपल आर्गुमेंट जो होता है क्या होता है, minus pi minus general argument. और ये आपका जो फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर लाई कर रहा है कॉम्प्लेक्स नंबर, तो प्रिंसिपल आर्गुमेंट जो होता है माइनस किसके होता है, जनरल आर्गुमेंट के। यहाँ पर पी ए और जी ए इसलिए लिख रहे हैं ताकि आपको अल्फा और थीटा में कंफ्यूजन ना हो। तो ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो जो आपका प्रिंसिपल आर्गुमेंट होगा वही आपका जनरल आर्गुमेंट होगा। यानी कि अल्फा का वैल्यू अगर पाई बाई सिक्स आया है, यानी थीटा का वैल्यू भी क्या हो जाएगा, थीटा यहाँ पर प्रिंसिपल आर्गुमेंट मेरा कहने का मतलब है वो भी पाई बाई सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ से समझ में आता है कि आपका जो थीटा आ गया पाई बाई सिक्स आ जाएगा। तो ये आप इजीली निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। प्रिंसिपल आर्गुमेंट और जनरल आर्गुमेंट की डिस्कशन हो चुकी है, अगर नहीं देखें तो उसको पहले देख के आइए, उसके बाद ही आपको समझ में आएगा कि ये क्या हो रहा है ना। उसके बिना आप नहीं कर सकते हैं प्रिंसिपल आर्गुमेंट और आर्गुमेंट के बिना ना। तो यहाँ से थीटा क्या आ गया, थीटा आपका आ गया था पाई बाई कितना, थर्टी डिग्री आया था, यानी पाई बाई सिक्स आ गया था। जब आर मिल ही गया, थीटा मिल ही गया, तो आप क्या कर सकते हैं, जेड इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा होता है इंटू आर होता है, तो आर के जगह पर आपका टू इंटू ई का power i theta, i theta की जगह क्या पाई बाई सिक्स। ये आप क्या क्या आ गया इसका, ये आपका क्या आ गया, ये आपका कॉम्प्लेक्स नंबर आया जो कि कौन सा फॉर्म में आ गया, ऑयलर फॉर्म में आ गया। तो इसको आप इजीली कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिएगा, चलिए देखिएगा, अगर मान लेते क्या है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है जो कि साइन थीटा है प्लस सॉरी कॉस थीटा है प्लस आई साइन थीटा है। इसको आपको किस फॉर्म में करना है, ऑयलर फॉर्म में चेंज करना है। तो ऑयलर फॉर्म में कैसे कर सकते हैं, अच्छा यही आपको चीज़, इसी चीज़ को आपको क्या बोला गया, ई का पावर आई थीटा बोला गया क्या, इसी चीज़ को तो बोला गया है ई का पावर आई थीटा। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, जेड इक्वल टू ई का पावर आई थीटा हो जाएगा ना। यहाँ पर आपका मॉडुलस कुछ नहीं है, यानी कि मॉडुलस यहाँ पर कुछ यहाँ पर जिक्र नहीं होगा ना, यानी कि इस, इस क्वांटिटी को क्या बोल सकते हैं, cos theta plus i sine theta को क्या बोल सकते हैं, ई का पावर आई थीटा। अगर मान लेते हैं क्या है, इसका कॉन्जुगेट लेते हैं, यानी कि एग्जाम्पल ले लेते हैं इसका, जेड इक्वल टू क्या है आपकी कॉस थीटा और माइनस साइन थीटा है ना, आई साइन थीटा। और इसको आपको किसमें चेंज करना है, ऑयलर फॉर्म में चेंज करना है। तो इसको अगर ऑयलर फॉर्म में चेंज करना है तो सबसे पहले तो इस क्वांटिटी को हम क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप माइनस है तो माइनस है तो इसको देखिएगा, इसी का कंजुगेट लिए हैं तो इसका क्या होगा देखिएगा ऑयलर फॉर्म में। इसको कॉम्प्लेक्स नंबर को ऐसे लिख सकते हैं, कॉस थीटा ये माइनस है तो इसको प्लस कर देते हैं आई साइन माइनस थीटा कर सकते हैं। और यहाँ पर आपका माइनस थीटा आ गया, यहाँ पर आपका थीटा आ गया। तो चलिए यहाँ पर क्यों ऐसा कर दिए देखिएगा, कॉन्सेप्ट आप सीख लीजिए। अगर साइन के अंदर आपके क्या रहे माइनस थीटा रहे तो आपका माइनस बाहर आ जाता है, या फिर यूँ बोल सकते हैं अगर माइनस है तो इसको थीटा के अंदर डाल सकते हैं। वही तो बात हुआ, माइनस बाहर था तो थीटा के अंदर चला गया। और कॉस के केस में, कॉस और सेक के केस में अगर माइनस थीटा रहे तो बाहर आके आपका केवल कॉस थीटा हो जाता है। यानी कि अगर यहाँ माइनस लिखे माइनस थीटा लिखे या फिर केवल थीटा रहे, दोनों बात क्या है सेम है। तो यहाँ पर आर्गुमेंट आपका माइनस थीटा है तो इसको भी हम क्या कर देते हैं माइनस थीटा कर देते हैं, ताकि दोनों जगह आपके क्या दिखने लगे सेम दिखने लगे। तो जेड इक्वल टू क्या कर सकते हैं कॉस माइनस थीटा, क्योंकि कॉस में माइनस थीटा लगा या फिर थीटा लगा, दोनों बात सेम है। ये ट्रिग्नोमेट्री का कॉन्सेप्ट है, ट्रिग्नोमेट्री जब आपको पढ़ाया जाएगा तो वहाँ पर बताया जाएगा। अब ये मान के चीजिए ये चीज़ होता है, आपको मान लेना है ना। तो ये हो गया प्लस में आई साइन माइनस थीटा। अब क्या लिख सकते हैं, जेड इक्वल टू ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं, इसको ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं, ई का पावर आई सॉरी ई का पावर आई थीटा, थीटा के जगह पर यानी कि आर्गुमेंट की जगह पर क्या है आपके माइनस थीटा, इसलिए यहाँ पर माइनस थीटा लगा देंगे। तो यानी कि जब भी आपको देखा जाए कि यहाँ पर निगेटिव रहेगा या पॉजिटिव है तो ई का पावर आई थीटा रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर मान लेते हैं यहाँ पर निगेटिव हो जाता है, यानी कि जैसे यहाँ होगा तो केवल थीटा की जगह पर माइनस थीटा आ जाता है और कोई चेंजिंग नहीं आता है। तो इसको आपको याद रखना है, ध्यान में रखना है। तो चलिए आगे की बात करते हैं। चलिए देखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट आपको बताया जा रहा है, इंपॉर्टेंट रिजल्ट जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होना है। यहीं से आपका जो क्वेश्चन है वो आपको इजीली तरीके से बनेंगे क्वेश्चन। तो देखिएगा कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर इस फॉर्म में रहता है, R into cos theta plus में आई साइन थीटा, ये पोलर फॉर्म है ना। अब मान लेते हैं कि आर क्या है, वन है, आर क्या है, आर के जगह पर वन कर देते हैं तो ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर चेंज होके आ जाएगा किस फॉर्मेट में आ जाएगा, जेड इक्वल टू क्या आ जाएगा कॉस थीटा प्लस में आई साइन थीटा।
साइन थीटा, और इसी को क्या ऑयलर फॉर्म में ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं क्या, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये चीज़ तो अभी देखे ही है कि cos theta plus i sine theta को क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं, ये चीज़ पता है। तो मान लेते हैं क्या है, दो कॉम्प्लेक्स नंबर है, दो कॉम्प्लेक्स नंबर है, एक मान लेते हैं जेड वन है कॉम्प्लेक्स नंबर जो कॉस थीटा वन है और प्लस में आई साइन थीटा टू है, और सॉरी थीटा वन ही है, और दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर है जो कि कॉस थीटा वन है और सॉरी थीटा टू है और प्लस में आई साइन थीटा टू है। दो कॉम्प्लेक्स नंबर है और इन दोनों को क्या करना है, हमको मल्टीप्लाई करना है। तो Z one into Z two करना है। तो जेड वन की जगह पर आप क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा लिख सकते हैं, थीटा वन प्लस में आई साइन थीटा टू, और मल्टीप्लाई में क्या करना है, जेड टू को करना है, यानी कि कॉस थीटा टू प्लस में आई साइन थीटा टू, इसको आपको मल्टीप्लाई करना है। अच्छा, इसको आप ऐसे मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपके लिए थोड़ा सा क्या हो सकता है, आपको टाइम ज़्यादा लग सकता है। हम क्या करते हैं, इसको ऑयलर फॉर्म में चेंज कर देते हैं। तो ऑयलर फॉर्म को cos theta plus i sine theta को क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर थीटा वन है ना, यहाँ पर थीटा वन है, cos theta one plus i sine theta को क्या लिख सकते हैं, इस चीज़ को क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा लिख सकते थे। तो ये क्या हो जाएगा, ई का पावर आई और थीटा की जगह पर आपका आर्गूमेंट क्या है, थीटा वन है, इसलिए यहाँ पर थीटा वन दे देते हैं मल्टीप्लाई में। इसको भी क्या कर सकते हैं, ऑयलर फॉर्म में तो इसको भी कर सकते हैं। यहाँ पर थीटा है तो यहाँ पर थीटा टू है, थीटा टू तो यहाँ पर भी क्या कहते हैं, ई का पावर आई थीटा की जगह पर क्या, थीटा टू। अब दोनों जगह बेस सेम हो गया ई का पावर। अब आपको पता होगा कि ए का पावर अगर मान लेते एक्स है और ए का पावर वाई है, दोनों जगह बेस सेम होते हैं तो पावर क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है, यानी कि ए का पावर एक्स प्लस वाई हो जाएंगे। तो यहाँ पर ई, ई दोनों जगह बेस है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ई का power I theta one plus में आई थीटा टू, और इसको सिंप्लीफाई करना चाहते हैं ई का पावर आई कॉमन लेंगे, यानी कि theta one plus theta two. तो यहाँ से देखिएगा, गौर कीजिएगा ना, ये आपका क्या आ गया, Z into Z one into Z two आ गया। तो यहाँ से गौर कीजिएगा कि अगर दो कॉम्प्लेक्स नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं, अगर इस फॉर्म में है, इस फॉर्मेट में आपको कॉम्प्लेक्स नंबर दिया हुआ है और इन दोनों को क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो जो मल्टीप्लाई होने के बाद रिजल्ट आता है ई का power i theta one plus theta two, यानी कि जो ई का पावर आई थीटा रहता था, यानी कि यहाँ पर थीटा आर्गूमेंट रहता था, अब नया जो कॉम्प्लेक्स नंबर है उसका आर्गूमेंट क्या हो गया, थीटा की जगह पर theta one plus theta two हो गया, यानी कि दोनों आर्गूमेंट, जो दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर का आर्गूमेंट यहाँ थीटा वन था और यहाँ पर थीटा टू था, दोनों का सिंपली क्या हुआ, ऐड हो गया है। तो इस रिजल्ट को आप याद रखिए कि अगर दो कॉम्प्लेक्स नंबर को याद रख, सॉरी मल्टीप्लाई करना है तो दोनों का अगर मल्टीप्लाई करने के बाद जो आपके आर्गूमेंट है आपस में जुड़ जाते हैं। तो चलिए इस चीज़ को याद रखिएगा, इसके बाद आगे की चीज़ों को देखते हैं। तो चलिए इसको हटाते हैं। तो चलिए फर्स्ट आपका जो रिजल्ट आया है, फर्स्ट यहाँ पर रिजल्ट को लिख लेते हैं। अगर cos थीटा वन है प्लस में आई साइन थीटा वन है, और मल्टीप्लाई में क्या है, चीज़ को ऐसे लिखने से अच्छा है हम जनरल लिख लेते हैं ना। मान लेते कोई है कॉम्प्लेक्स नंबर जो कि कॉस थीटा वन है प्लस में आई साइन थीटा टू है और इंटू में क्या, सॉरी थीटा वन ही, और फिर कॉस थीटा टू है प्लस में आई साइन थीटा टू है और इंटू में क्या है, कॉस थीटा थ्री है प्लस में आई साइन थीटा थ्री है। ऐसी कॉम्प्लेक्स नंबर मल्टीप्लाई होते जा रहा है। ऐसा तो जरूरी नहीं है कि दो ही रहेगा, दो रहेगा तो हम तो इजीली कर सकते हैं, लेकिन ऑयलर फॉर्म का जरूरत कब पड़ा, जब दो से ज़्यादा रहेगा मल्टीप्लाई करने के लिए। तो इसमें भी आपका क्या हो जाएगा, इसका जो आपका रिजल्ट आएगा, आप क्या लिख सकते हैं इसको, ई का पावर, ई का पावर आई और जो आर्गूमेंट है यहाँ पर थीटा वन है, थीटा वन रहेगा, यहाँ थीटा टू है, सब क्या होते चले जाएंगे, जुड़ते जाएंगे ना, थीटा थ्री, जितने भी कॉम्प्लेक्स नंबर है सारे आर्गूमेंट क्या होते चलेंगे, जुड़ते जाएंगे। क्योंकि इसको आप क्या लिख सकते हैं, इसको अगर इसका अगर बात करें ये कैसे हुआ, तो इसको क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा वन लिख सकते हैं, और इंटू में इसको क्या लिख सकते हैं, ये पूरे को ई का पावर आई थीटा टू लिख सकते हैं, इंटू में इसको क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा थ्री लिख सकते हैं। सारे जगह बेस है सेम है तो पावर सॉरी क्या हो जाता है, पावर ऐड होते जाते हैं, तो पावर ऐड होते जाएंगे, यानी कि ये प्लस ये प्लस ये, और सारे में से आई कॉमन लेते हैं, फिर से यही चीज़ आ जाएगा। यहाँ से मेरे कहने का मतलब है कि अगर दो या फिर दो से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नंबर हैं और उन सबको क्या किया जाता है, मल्टीप्लाई किया जाता है, तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो रिजल्टेंट जो कॉम्प्लेक्स नंबर आता है, जो मल्टीप्लाई करने के बाद जो फाइनली जो कॉम्प्लेक्स नंबर आता है, उसमें केवल चेंजिंग इतना आता है कि जो आर्गूमेंट था सारे आर्गूमेंट का क्या हो जाता है, एडिशन हो जाता है, यानी कि सारे क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, यानी theta one plus theta two plus theta three, जितने भी कॉम्प्लेक्स नंबर है सारे ऐड हो जाएंगे। उसी तरह से अगर मान लेते क्या है, यहाँ पर आपका डिवाइड रहता है, यानी कि ये कॉम्प्लेक्स नंबर डिवाइड बाई ये रहता था, यहाँ प्लस के जगह पर केवल माइनस आता है, क्योंकि ई का पावर इसको क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा वन लिख सकते थे, और डिवाइड अगर ये रहता तो ई का पावर आई थीटा टू लिख देते, और बेस दोनों जगह सेम है तो ऊपर जाके क्या हो जाएगा, ई का power I theta one minus में हो जाता ना। ये भी आपका प्रॉपर्टी सिक्स सेवन क्लास का प्रॉपर्टी है। तो यहाँ से आई कॉमन ले लेंगे तो यानी कि theta one minus theta two बचेगा, तो यहाँ प्लस के जगह वो माइनस आ जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है, डिवाइड रहेगा तो क्या होगा। चलिए फर्स्ट आपका रिजल्ट, ये आपका फर्स्ट रिजल्ट था। सेकेंड रिजल्ट की बात करें, सेकेंड रिजल्ट, तो सेकेंड रिजल्ट अगर मान लेते हैं यहाँ थीटा वन है, यहाँ थीटा टू है, यहाँ थीटा थ्री है, मान लेते क्या है, सारे सेम हो गए, यानी cos theta one theta plus में आई साइन थीटा हो गए, मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा, फिर से कॉस थीटा प्लस में आई साइन थीटा, फिर उसके बाद कॉस थीटा, फिर से प्लस में आई साइन थीटा, ये आपका कितने टाइम है, एन टाइम्स है। अच्छा, ये सारे चीज़ मल्टीप्लाई में एन टाइम्स है, तो क्या ऐसे इसको लिखा जा सकता है, कॉस थीटा प्लस में आई साइन थीटा का पावर एन लिखा जा सकता है, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर मल्टीप्लाई में, अगर दो इंटू दो इंटू दो कितने बार, दस बार मल्टीप्लाई है तो दो का पावर दस हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा प्लस में आई साइन थीटा का पावर एन लिख सकते हैं, क्योंकि कितने टाइम्स तक गया है, एन टाइम्स तक है। अगर इसको सिंप्लीफाई करना चाहें तो इसको सिंप्लीफाई कीजिएगा तो जो आपका आ जाएगा, क्या आ जाएगा, ई का पावर आई एन थीटा आ जाएगा। और ई का पावर आई एन थीटा को क्या इस पोलर फॉर्म में लिखा जा सकता है, ई के जगह पर तो क्या हो जाएगा, इसको क्या लिख सकते हैं, अगर ई का पावर आई थीटा रहता था तो इसको लिख सकते थे कॉस थीटा प्लस में आई साइन थीटा रहता। यहाँ पर आर्गुमेंट के जगह पर एन थीटा आ गया तो यानी कि एन के थीटा के जगह पर क्या आ जाएगा, कॉस थीटा के जगह पर एन थीटा आ जाएगा और प्लस में आई साइन एन थीटा आ जाएगा। अब ये कैसे आएगा देखिएगा, ये रिजल्ट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये तो ये कैसे आएगा तो देखिएगा, इसको थीटा थीटा सब जगह है, यानी कि इसको क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई में इसको भी क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं, फिर इसको भी क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं। और ये कितने बार मल्टीप्लाई हुए हैं, एन टाइम्स, तो एन टाइम्स में मल्टीप्लाई हुए हैं और सब जगह बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगा, यानी कि ई का power I theta plus I theta plus I theta, इसका प्लस कितने टाइम्स, एन टाइम्स, यानी कि एन बार गया है ना। अब देखिए I theta I theta I theta अगर एन बार गया है तो किसी चीज़ को अगर एन बार जोड़ा जाए, जैसे मान लेते हैं कि three plus three plus three plus दस बार जोड़ते हैं तो ये टेन इंटू थ्री हो जाता है, तीस हो जाता है। तो इसी तरह से I theta I theta I theta कितने टाइम्स जोड़ा गया, एन टाइम्स, तो एन टाइम्स में जोड़ा गया तो क्या, ई का पावर आई एन थीटा हो जाएगा। तो यहाँ पर देख रहे होंगे कि जो आर्गूमेंट था थीटा की जगह पर क्या आ गया, एन थीटा आ गया। तो वही बोल रहा है कि अगर cos theta plus I sine theta का पावर एन है तो ये सिंपली क्या हो जाता है, ई का पावर आई एन थीटा, यानी कि यहाँ से अगर डायरेक्ट इसको देखना चाहें, इस दोनों को, दोनों को कंपेयर करना चाहें तो केवल एन क्या हो रहा है, ये जो आर्गूमेंट है इसके पास आ जा रहा है, एन जो है आर्गूमेंट के साथ आ जा रहा है, यानी कि एन थीटा हो जा रहा है, यहाँ पर भी एन थीटा। तो ये काफ़ी लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट को आप नोटिस कीजिए और देखिए ध्यान से कि ये आपके कहना क्या चाह रहा है। इस पर क्वेश्चन हम करेंगे, उसके बाद देखेंगे ये इसका इंपॉर्टेंस और अच्छे से पता चलेगा इसका इंपॉर्टेंस क्या है। और इसी फॉर्म को एक नाम दे दिया गया जिसको बोला गया है डी मोएवर्स थ्योरम। डी मोएवर्स थ्योरम इसका नाम दे दिया गया, जो कि ये आपका cos theta plus I sin theta का पावर एन है। तो सिंपली एन को क्या कर सकते हैं, आर्गुमेंट में लगा सकते हैं, यानी कि एन थीटा हो जाएगा, एन थीटा हो जाएगा। चलिए इस पर सवाल करते हैं, उसके बाद इस लेक्चर को लास्ट करते हैं। दो तीन क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी होगा आपके लिए। आप और प्रैक्टिस के लिए आप बुक उठा सकते हैं, कोई भी बुक, ऐसे नॉर्मल बुक में इस टॉपिक से आपको क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, लेकिन अच्छे लेवल का बुक उठाते हैं तो आपको मिल जाएंगे। आर एस सवाल, N C R T, K C Sinha, आर डी शर्मा वगैरह में तो हमें नहीं लगता है कि ये सब बुक में आपको इस टाइप पर क्वेश्चन मिलेंगे। आप गूगल से सर्च कर सकते हैं कि ऑयलर फॉर्म पर क्वेश्चन कैसे है, या फिर जो सिंपल क्वेश्चन होगा उसी को ऑयलर फॉर्म से बना सकते हैं। तो चलिए, लेकिन ऑयलर फॉर्म का इंपॉर्टेंस तभी पता चलेगा जब ऑयलर फॉर्म यूज करने के लिए क्वेश्चन दिया रहेगा। लेकिन जो सिंपल क्वेश्चन बनाते हैं, सिंपल क्वेश्चन में ऑयलर फॉर्म लगाते हैं तो उसमें आपको एप्लीकेशन इसका पता नहीं चलेगा, एडवांटेज पता नहीं चलेगा। तो आप गूगल वगैरह से सर्च कर सकते हैं, इस पर क्वेश्चन हम दो तीन क्वेश्चन आपके लिए करा दे रहे हैं, उतना सफिशियंट होगा थ्योरी को समझने के लिए, थ्योरी कहना क्या चाह रहा है। तो चलिए लेते हैं कुछ एग्जाम्पल। चलिए देखिएगा, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है दिया हुआ है cos pi by three plus में i sine pi by three और डिवाइडेड बाई क्या है cos pi by six plus में i sine pi by six. ये आपका क्वेश्चन दिया, इसको आपको क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। तो मेथड वन आप क्या कर सकते हैं, जो जनरल आप तरीका जान सकते हैं उससे कर सकते हैं। मेथड वन कैसे कर सकते हैं तो देखिएगा, तो जेड को पहले क्या कीजिएगा, सिंप्लीफाई कीजिएगा। सिंप्लीफाई करने के लिए cos pi by three, pi by three यानी कि कितना डिग्री, सिक्सटी डिग्री, और कॉस सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है, वन बाई टू होता है, प्लस में आई साइन सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है, रूट थ्री बाई टू होता है। डिवाइडेड बाई क्या होगा, ये क्या है पाई बाई सिक्स यानी कि थर्टी डिग्री, तो कॉस थर्टी डिग्री का value root three by two हो जाएगा, प्लस में इसका आई रहेगा और साइन सिक्सटी थर्टी डिग्री का वन बाई टू हो जाएगा। ये आपका कॉम्प्लेक्स नंबर आ गया, सिंप्लीफाई हो गया, लेकिन अभी तक सिंप्लीफाई नहीं हुआ है क्योंकि ये आपका नीचे डिवाइड में, तो इसको क्या कीजिएगा, फिर से आप रेशनलाइज कीजिएगा। तो रेशनलाइज कीजिएगा, इसी के कंजुगेट से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि root three by two minus में आई बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे और इसी चीज़ से क्या करेंगे, root three by two minus one by sorry i by two से डिवाइड करेंगे, और उसके बाद ये आपका नीचे वाला a square minus b square के फॉर्म पर आ जाता और फिर ऊपर वाला मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन इससे आप इजी तरीके से बना सकते हैं ऑयलर फॉर्म का यूज करके। चलिए तो इसको बिना इस मेथड के बनाए हुए ऑयलर फॉर्म का यूज करते हैं। देखिएगा ऑयलर फॉर्म क्या है, मेथड टू से बताते हैं। मेथड टू इसको क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा प्लस में आई साइन थीटा को क्या लिख देते हैं ऑयलर फॉर्म में, ई का पावर आई थीटा लिख देते हैं। तो ये आप ऊपर वाला जो आपका जेड है, ऊपर वाला क्या हो जाएगा, ई का पावर आई और थीटा की जगह क्या पाई बाई थ्री हो गया, और डिवाइडेड बाई क्या है, ये क्या है ई का पावर, ये भी तो आपका cos theta plus i sine theta के रूप में है, तो इसको भी ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं, थीटा की जगह पाई बाई सिक्स हो जाएगा। अब दोनों जगह बेस सेम है, यानी कि पावर क्या हो जाता है, डिवाइड में रहेंगे तो घट जाएगा, यानी ई का power i pi by three और ये आपका माइनस हो जाएगा आई पाई बाई सिक्स। यहाँ से कॉमन ले सकते हैं, ई का पावर आई कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ क्या हो जाएगा पाई बाई थ्री और माइनस में पाई बाई सिक्स। ये पाई बाई थ्री यानी थर्टी डिग्री है आपका ये सॉरी पाई बाई थ्री मतलब सिक्सटी डिग्री है और ये आपका थर्टी डिग्री, तो कैंसिल होकर थर्टी और सॉरी सिक्सटी और थर्टी, थर्टी बचेगा ना, ई का पावर आई थर्टी डिग्री यानी कि पाई बाई सिक्स बचेगा। आप चाहें तो एलसीएम ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, यानी कि जेड आपका सिंप्लीफाई होके ये आ गया। अब आर्गूमेंट की जगह पर क्या है, पाई बाई सिक्स है, तो इसको अगर सिंप्लीफाई करना चाहें तो कॉस आर्गूमेंट के जगह पर क्या पाई बाई सिक्स और प्लस में आई साइन पाई बाई सिक्स। तो आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर काफ़ी इजी तरीके से हो गया, यानी कि इस कॉम्प्लेक्स नंबर को डायरेक्टली हम इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। किसके थ्रू, ऑयलर फॉर्म के थ्रू। अगर आप चाहें तो इसको क्या किससे कर सकते हैं, आप जनरल जो आपके जो फॉर्म, फॉर्म पढ़े हैं रेशनलाइज करके, इसको पहले किस फॉर्मेट में कीजिए, इसका वैल्यू रखिए, उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, उसके बाद रेशनलाइज कीजिए, उसके बाद आपको सिंप्लीफाई करना है। लेकिन आपको इससे काफ़ी इजी टाइम लगेगा, इसके कंपेरिजन इसमें अगर चार से पाँच गुना टाइम एक्स्ट्रा लगने वाला अगर ऑयलर फॉर्म का यूज नहीं करते हैं तो। जहाँ पर आपको इस फॉर्म में ट्रिग्नोमेट्री जहाँ पर हेल्पफुल होता है वहाँ पर आप ऑयलर फॉर्म का ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिए, ऑयलर फॉर्म के थ्रू ही आप क्वेश्चन को कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, इसको हटाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए देखिए, if A B C are angles of a triangle, triangle, then find the value of, value of, value of किसका फाइंड करना, देखिएगा cos A प्लस में i sin A और मल्टीप्लाई में cos B प्लस में i sin B और इंटू में cos C प्लस में i sin C। इसका आपको वैल्यू फाइंड करना है। अच्छा, फिर से एक बार क्वेश्चन समझा देते हैं। ए बी की सी क्या है, एंगल ऑफ ट्रायंगल है, यानी कि ट्रायंगल का ए बी सी एंगल है। एक कोई भी ट्रायंगल है उसका एंगल एक ए है, एक बी है, एक सी है। तो यहाँ से अगर एंगल है तो ये समझ में आता है कि ए बी सी का सम कितना होगा, वन एटी होगा, यानी कि पाई होगा, क्योंकि तीनों आपका ट्रायंगल का एंगल है ना। तो चलिए इसको आप सिंप्लीफाई करना है। इसको सिंप्लीफाई करने के लिए हम फिर से ऑयलर फॉर्म का यूज करते हैं। ऑयलर फॉर्म ये cos theta plus i sin theta के रूप में है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई थीटा लिख सकते हैं, थीटा की जगह पर ए हो जाएगा। मल्टीप्लाई में इसको क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई, थीटा की जगह पर आपका बी है, यानी कि आर्गुमेंट बी है, ये लिख सकते हैं। फिर इसको भी क्या लिख सकते हैं, ई का पावर आई और थीटा की जगह पर सी है, यानी कि सी लिख सकते हैं। तीनों जगह बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, तो पावर ऐड करेंगे तो यानी कि आई ए हो जाएगा प्लस में आई बी हो जाएगा और प्लस में आई सी हो जाएगा। आई कॉमन ले सकते हैं, यानी कि ई का पावर आई कॉमन लेंगे तो A plus B plus C हो जाएगा, और इसी को A plus B plus C क्या हो जाएंगे, ये तीनों आपका एंगल है, ट्राइंगल का एंगल है।
तो चलिए देखिएगा, A plus B plus C क्या हो जाएगा, पाई हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये आपका जो एंगल है किसका है, जो एंगल है ट्रायंगल है, तो ट्रायंगल का तीनों एंगल कितने होते हैं, पाई के बराबर होते हैं। अब ये आपका आ गया कॉम्प्लेक्स नंबर, जो ये जो सिंप्लीफाई होके आ गया, ये आपका ई का पावर आई थीटा आ गया। क्या इसको पोलर फॉर्म में किया जा सकता है? पोलर फॉर्म में क्या करेंगे, कॉस थीटा की जगह पर क्या आपका पाई है, यानी कि आर्गुमेंट पाई है, प्लस में आई साइन पाई आ जाएगा। अब कुछ आपको ट्रिग्नोमेट्री का हेल्प पड़ेगा, उसके लिए हम थोड़ा सा बता दे रहे हैं, बाकी चीज़ें आपको ट्रिग्नोमेट्री में बताया जाएगा। इतना सफिशियंट होगा आपके लिए। तो देखिएगा कॉस आपका एक 180 डिग्री होता है, कितना वैल्यू होगा, और कॉस आपके 360 का वैल्यू कितना होगा। तो कॉस जो 180 होता है वो कितना होता है आपका माइनस वन होता है, और कॉस जो 360 का वैल्यू होता है वो कितना होता है, प्लस वन होता है। उसी तरह से सॉरी साइन, साइन 180 डिग्री या फिर टेन 180 डिग्री, दोनों का ही वैल्यू कितना होता है, जीरो डिग्री होता है। और आपके साइन सॉरी हाँ साइन 360 डिग्री या फिर टेन 360 डिग्री, ये भी क्या होता है, जीरो, यानी कि दोनों का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। तो यहाँ पर साइन 180, साइन 360, साइन 180, साइन थ्री तीन सौ साठ, यानी कि यही चारों का यूज होगा। इसलिए आप इस एंगल को आप याद ही रखिए, ये आपको बेसिक मैथ में बताया गया जब आप फिजिक्स स्टार्ट किए होंगे। अगर नहीं बताया गया तो आपको ट्रिग्नोमेट्री में इलेवेंथ क्लास में पढ़ना है मैथ में, तो आपको सीख लीजिएगा। तो इसका यूज हो रहा है, यानी कि ये पाई मतलब क्या है, 180 है, और टू पाई मतलब सॉरी पाई मतलब क्या है, 180 मतलब पाई है, और टू थ्री सिक्सटी मतलब टू पाई है। तो यहाँ पर पाई है यानी कि 180 का वैल्यू कितना होता है, माइनस वन होता है, तो आपका कितना आ जाएगा, माइनस वन आएगा। और ये आपका कितना हो जाएगा, साइन पाई का वैल्यू जीरो होता है, तो जीरो इंटू आई जीरो ही हो जाएगा, यानी कि ये जो सिंप्लीफाई होकर आ जाएगा माइनस वन होगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं किसको अगर मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई किया गया ये माइनस वन के बराबर आ गया और इजीली आ गया, किसके थ्रू, आपके ऑयलर फॉर्म के थ्रू। अगर आपका इसको इंपॉर्टेंस नहीं पता चल रहा है कि ऑयलर फॉर्म का इंपॉर्टेंस क्या है, कि हम तो ऐसे भी इसको बना सकते हैं, कोई दिक्कत है, तब आप बना के इसको देखिए, उसके बाद आपको पता चलेगा इसका इंपॉर्टेंस क्या है, क्योंकि इसका अहमियत तब नहीं आपको पता चल रहा जब आपको इसका यूज करके डायरेक्ट आपको दिख जा रहा है। जब आप खुद से बनाइएगा और आपको थोड़ा सा दिक्कत आएगी टाइम को लेकर कि इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लग जा रहा है जो नॉर्मल मेथड्स होता है, लेकिन ऑयलर फॉर्म के साथ ईजिली बना ले रहे हैं, तब आपको इसका इंपॉर्टेंस पता चलेगा। इसलिए आपको क्या करना है, ऑयलर फॉर्म से तो हम बता ही दे रहे हैं, इसको आपको फिर से क्या करना है, सॉल्व करना है किसके थ्रू, जो जनरल मेथड होता है इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे बारी बारी से, फिर जो आएगा फिर इससे मल्टीप्लाई, उसके बाद सिंप्लीफाई करके देखेंगे माइनस वन के बराबर आता है कि नहीं। हो सकता है आ जाएगा, लेकिन टाइम बहुत अच्छा खासा लगेगा, और ये भी हो सकता है कि आपसे आएगा ही नहीं। तो ऑयलर फॉर्म काफ़ी आपके लिए ईजी कर देता है, जो ऑयलर थे वो आपके मैथमेटिशियन थे, काफ़ी आपके लिए ईजी कर दिए। तो इसको सीखने में ही भलाई है और अच्छी बात भी है, क्योंकि आपको कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चलिए देखिएगा नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है रूट थ्री प्लस में आई का पावर कितना है ट्वेल्व ले लेते हैं। इसको आपको सिंप्लीफाई करना है। चलिए इसको देखते हैं। सबसे पहले ये आपका जो फॉर्म है नॉर्मल फॉर्म है, स्टैंडर्ड फॉर्म है, जिसको कार्टेशियन फॉर्म भी बोला, इसका पावर ट्वेल्व है तो ये अभी अभी तक ब्रेक नहीं कर सकते हैं। इसको क्या करेंगे, किस फॉर्म में, ऑयलर फॉर्म में चेंज करेंगे, उसके बाद ब्रेक करेंगे। तो ऑयलर फॉर्म में चेंज करने के लिए सबसे पहले इसको क्या करना पड़ेगा, पोलर फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा। अब पोलर फॉर्म में चेंज करने के लिए किसका जरूरत पड़ेगा, एक तो आपको मॉडुलस का जरूरत पड़ेगा और दूसरा आपको प्रिंसिपल आर्गुमेंट का जरूरत पड़ेगा। तो आर यहाँ से डायरेक्ट नहीं निकाल सकते हैं, आपका रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर जो कि रूट में होगा यानी कि फोर यानी कि टू आ जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये अच्छा, ये रूट थ्री प्लस आई का पीछे ही हम क्वेश्चन किया ना, आर आपका क्या आया था, टू आया था, और प्रिंसिपल आर्गूमेंट जो आया था थीटा, यानी कि मान लेते हैं प्रिंसिपल आर्गूमेंट क्या आया था आपका, प्रिंसिपल आर्गूमेंट जो है, प्रिंसिपल जो आर्गूमेंट है, प्रिंसिपल आर्गूमेंट वो जनरल आर्गूमेंट के बराबर ही आएगा, क्योंकि ये आपका कॉम्प्लेक्स नंबर फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में वो क्या होता है, टेन इनवर्स आपका बी बाई ए होता है या फिर वाई बाई एक्स बोले ना, बी आपका क्या होता है, री इमेजनरी, सॉरी इमेजनरी पार्ट होता है, और आपका ए क्या होता है, रियल पार्ट यानी रूट थ्री। अब tan inverse one by root three यानी कि वन बाई रूट थ्री कहाँ पर टेन आता है, तो आपका tan one by root three thirty degree पर आता है, तो यानी कि जो प्रिंसिपल आर्गूमेंट का वैल्यू आ जाएगा या फिर जनरल आर्गूमेंट का वैल्यू आएगा थर्टी, थर्टी डिग्री यानी कि पाई बाई सिक्स आ जाएगा। यानी कि इसको आप पोलर फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। पोलर फॉर्म क्या होता है, पोलर फॉर्म यही तो होता है R into cos theta plus में आई साइन थीटा, यहाँ पर थीटा प्रिंसिपल आर्गूमेंट है ना, तो ये आप क्या कर सकते हैं, रूट थ्री प्लस आई को क्या लिख सकते हैं, आर, आर के जगह और फोर सॉरी टू, टू और इसके cos theta plus i sine theta होता है, तो कॉस थीटा के जगह पर क्या लिख सकते हैं, थीटा के जगह पर आपका पाई बाई सिक्स और प्लस में आई साइन पाई बाई सिक्स आ गया। ये आपका किस फॉर्म में आ गया, पोलर फॉर्म में आ गया, इसको ऐसे छोड़ दिए। और पावर कितना है, ट्वेल्व है, तो पूरे का पावर ट्वेल्व लगा दिए, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है ना। उसके बाद इस पर टू का पावर ट्वेल्व हो जाएगा या टू का पावर ट्वेल्व हो जाएगा। उसके बाद देखिए इस पर भी पावर ट्वेल्व आ जाएगा, यानी कि कॉस पाई बाई सिक्स और प्लस में आई साइन पाई बाई सिक्स आ जाएगा, और इसका पावर ट्वेल्व, पावर था दोनों पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिए। अब देखिए ये चीज़ आपको बताया गया है कि इसी, इसी चीज़ को रिजल्ट में लिखवा दिया गया है कॉस थीटा और प्लस में आई साइन थीटा रहेगा और इसका पावर क्या रहेगा, एन रहेगा। तो ये जो एन पावर होता है क्या आ जाता है, आर्गुमेंट के साथ आ जाता है, यानी कि ये जो आ जाएगा कॉस एन थीटा हो जाएगा प्लस में आई साइन एन थीटा हो जाएगा ना। तो इसको क्या करेंगे, ये जो पावर है इसको क्या करते हैं, आर्गुमेंट के साथ ला सकते हैं। तो ये आपका टू का पावर ट्वेल्व तो रहेगा ही रहेगा, और इंटू में आपका कॉस और ये जो पावर जो है यहाँ जंप करके आ जाएगा, यानी twelve into pi by six हो जाएगा और प्लस में आई साइन Twelve into pi by six हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा ये आपका कट जाएगा ना, यानी कि टू का पावर ट्वेल्व तो रहेगा ही रहेगा, और इंटू में क्या है टू का पावर सॉरी सिक्स में ट्वेल्व ट्वेल्व से कैंसिल हो जाएगा, यानी कि ये आपका टू पाई बचेगा। अब प्लस में प्लस में I sine I sine two pi बचेगा, इसको ब्रैकेट में रहेगा। अब टू पाई का वैल्यू यानी थ्री सिक्सटी डिग्री, तो कॉस थ्री सिक्सटी का वैल्यू वन होता है और इसका कॉस साइन थ्री सिक्सटी का वैल्यू जीरो होता है, तो आपका जीरो ही हो जाएगा। वन इंटू कितना, टू का पावर ट्वेल्व, ये आपका टू का पावर ट्वेल्व आ जाएगा, तो यही आपका आंसर होगा। तो काफ़ी ईजी हो जाता है आपके लिए ऑयलर फॉर्म। तो चलिए इसी को देखिए, इसके बाद नेक्स्ट एक लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, उसके बाद इसको इस सेशन को लास्ट करते हैं। और लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको मिटाते हैं ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अब क्वेश्चन जो दिया हुआ है आई का पावर आई एक जेड कॉम्प्लेक्स नंबर है जो कि किसके बराबर है, जेड एक कॉम्प्लेक्स नंबर है जो कि आई का पावर आई के बराबर है, ये पावर में ना। और सो आपको क्या करना है, so that Z is purely real. Purely real कहना है। ये देखने में आपको अजीब टाइप लगेगा कि आई का पावर अगर आई है, इमेजनरी का पावर इमेजनरी है, तो ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर सिंप्लीफाई होकर आएगा प्योर रियल कैसे आ सकता है, क्योंकि आपको प्योरली रियल प्रूफ करना है। तो प्योरली रियल कैसे आएगा, तो देखिएगा प्योरली रियल इसको प्रूफ करते हैं ना, तो सबसे पहले इसको हम ऑयलर फॉर्म में चेंज कर रहे हैं, आई को कर रहे हैं, इस आई को हम क्या कर रहे हैं, ऑयलर फॉर्म में चेंज करना है। तो अगर मान लेते हैं कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर है जेड इक्वल टू आई दिया हुआ है, इसको ऑयलर फॉर्म में क्या होता है, ई का पावर आई थीटा होता है ऑयलर फॉर्म, आर भी होता है, यहाँ पर आर भी होता है, आर तो इसका क्या हो जाएगा, वन ही हो जाएगा, आर क्या होता है मॉडुलस होता है, और आई का मॉडुलस वन ही हो जाएगा, तो आर को लिखे ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता, ई का पावर आई थीटा, और ये आपका आई जो है कॉम्प्लेक्स नंबर इस एक्सिस पर लाई करेगा, और इस एक्सिस पर प्रिंसिपल आर्गुमेंट क्या होता है, पाई बाई टू होता है, यानी कि आई को क्या लिख सकते हैं, ई का power I pi by two लिख सकते हैं। यहाँ पर आई को क्या लिख दे रहे हैं, ई का power I pi by two लिख सकते हैं। अब पूरे का पावर कितना है, आई है, तो ये आपका आई रहेगा। अब देखिएगा ये आपका ब्रैकेट पे से बाहर है तो ये क्या हो जाएगा, जेड इक्वल टू ई का पावर आई पाई बाई टू रहेगा ही रहेगा, और ये आपका अंदर आएगा मल्टीप्लाई में हो जाएगा, आई रहेगा। तो जेड इक्वल टू और सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, ई का पावर ये आई आई मिलके क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर हो जाएंगे, और इंटू में पाई बाई टू, तो यहाँ से जेड इक्वल टू क्या आ जाएगा, ई का पावर, अच्छा आई स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है, आई स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन होता है, तो आपका माइनस वन हो जाएगा, यानी कि माइनस पाई बाई टू आ जाएगा। तो यहाँ से समझ में आता है एक ये आपका रियल नंबर है, ये आपका क्या रहा है, रियल नंबर है, और इसका पावर एक रियल नंबर है ना, इसका पावर क्या है, रियल नंबर है। इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, ई का पावर माइनस है तो डिवाइडेड, सॉरी माइनस यहाँ पर है तो वन बाई ई का पावर क्या आ सकता है, पाई बाई टू आ सकता है। तो देखिएगा ये आपका रियल नंबर है, ये आपका क्या है, रियल नंबर है, क्योंकि ये भी आपका रियल नंबर है, एक ही आपका इरेशनल नंबर होता है और ये भी आपका क्या होता है, इरेशनल नंबर होता है। तो ये दोनों अगर इसको सिंप्लीफाई किया जाए तो ये आपका रियल नंबर रहेगा, और वन बाई रियल नंबर यानी कि रियल ही नंबर आएगा, यानी कि यहाँ पर आपको साफ दिख रहा होगा कि आई वाला टर्म है ही नहीं। जब आई वाला टर्म है ही नहीं तो ये आपका क्या हो गया, प्योरली रियल हो गया, यानी कि जेड जो हो गया ये क्या हो गया, प्योरली प्योरली रियल हो गया। यही आपको प्रूफ करना था। तो आई का पावर आई यानी कि ये आपको नहीं सोचना है कि इमेजनरी केवल दिख रहा है तो ये आपका इमेजनरी होगा, ऐसे इसमें इमेजनरी वाला कोई भी आपके एलिमेंट्स नहीं आएंगे क्योंकि ये पर आपका प्योरली रियल आ जाएगा। तो चलिए इस सेशन को लास्ट करते हैं और नेक्स्ट सेशन में आपको नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलते हैं। तब तक।